हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वरतमान में रासवासांसद ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार बिवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पतपर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम जो शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था, किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ, किस तरह से आगे एक गैंग बनाई, किस तरह से उसने काम करना शुरू किया। यह उनका गुर्गा था, इसको बदमासी का बड़ा सौक था, तो यह बड़े गैंग लीडर मिल गए उसमें था, उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को ठाकुर रंपस सिंग की हत्या, उनके भतीजे साधू मकनुषी ने किया, डेढ़ विश्वा जमीन पर, और जिसके सिल मर्डर हो गया, उसके भतीजों ने किया, तो 10 अक्टूबर 85 को मकनुषी सिंग को रंपस सिंग के बेटों ने, जिसमें में था, त्रिभूण सिंग और उधर ब्रिजेश सिंग, उसके बाप का मर्डर हुआ था, धौरारा में, एक साहाप सिंग होते थे, इन सब लोगों न इसने किया था, दो जनवरी 86 को थाना साहित पूर छेतन में, जब इसने दो भाई, बिरंदर सिंग बेडा और डाक्टर राम बिलाज सिंग, जो रंपस सिंग के बेटे थे, उनको मार दिया, फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपस सिंग का हवलदार राजिंदर सिंग बना सिंग के बेड़ा, उसके गेट पर मारा, और उसके बाद साधू सिंग जो था, अब इसका गुरू था, मुक्तार का, वो अपना अफजाल अंसारी बिधायग बन चुका था, उसके प्रयास से, ये जेल से आगे हस्पिटल में, उनके पतनी को बच्चा हुआ था, सुबह कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है, और साधू सिंग के उहीं मार दिया, और उसके साधू सिंग के मारने के बाद ये पूरा गैंग पहुचा मुडियार घाओं में, और वहां उसका भाई धामोदर था, उसको मार दिया, एक रामा संकर सिंग मार दिया, घर के गैनवार में दरजन नहीं हंडर्स में लोग मरें तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके एक बड़ा बदमास बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वो 85 में विधायक बन गया कमरिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में ये चुनाव लड़ना चाहता था और उस समय कासी राम जी ओ मुलायम सिंग्या समझावता किया एक नारा चला मिले मुलायम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम मुक मुक्तार के साडू लगते थे गाजिपूर में वहीं रुखते थे तमाम जो बड़े-बड़े नेता थे मुकतार अफजाल ने सोर्स लगा करके कि गाजिपूर सदर मुक्तार को मिल जाय है मुक्तार जेल में था मानवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी विश्वनात राम मुनीब दलित थे। उनको जनरल सीट से टिकट दिया। बीस नॉम्बर 93 को सुबच चुनाओं के लिए ओट पड़ना था। और उन्हीस की रात में ग्यारा बजे विश्वनात राम मुनीब दलित घर से निकले और दो गाड़ियां आती हैं मोटर साय के लिए और अतला अतल गोली मारती हैं मारती हैं। मुगतार अनसारी ने मारवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो चाता था मुझे जितना हरालत में तो जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई-शन हुआ तो कासिराम जीने टिकट दिया कालासनात यादो को और रोती हुए पहुँचे कि साम मुगतार्म मार देगा। पी गाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे मुक्तार रहने नहीं देता था कुछ बड़े सब अच्छे अफ्चरतनात हुए मैं कुछ का नाम बता दूँ जावी धामर डीजी हुए चार दिन पंद्रा दिन जमाल अश्रफ बीस दिन संदीव सालूं के दो माँ अभै शिर बात पंच महहा 15 दिन डक्टर पितिंदर से जमाल ब्रजरार च महिना चै दिन सो बात दूबय एक महहिना वीछ दिन बीके गर्ग चार महीना दो दिन, बैभो कृष्णा दो महीना आठ दिन, आनंद कुलकनड़ी दो महीना दस दिन, रविसंकर शबी एक महीना दो दिन, और जस्वीर सिंग एक दिन. तो मुक्तार ने ये किया, अगर उसके हमसार कोई S.P. नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था, और उनको रहता तो जिसके हमसार काम करने, और सही बात, इसका काम क्या था अपराद, और जो सिपाही इसने भरती कराए, मैं एक साफ बना चाहता हूँ, कि पोलिटिकल के इलाम जो इसने भरती कराए, जो फूलिस फोर्स को क्रिमनलाइज किया, तो इसके क्राइम को बढ़ाने में, इसको मजबूत बनाने में, पुरवांचल के पोलिस कर्मियों का बड़ा रोल रहा, और उसमें क्यों सिपाही नहीं, आईपियस आपसर तक सामिल थे, दो घटनाए बत चुनाव होता था, मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए, जैसे सुबह चुनाव हुआ, मुहमदाबाद इसका जो अपना मिंकस्बा है, एक बियार थे बीजे पीके ओवर कर, उनको एक सैंतालीस से धरड़ा धर गोली मारी, दहसत हो जाए, तमंचस मार सकते थे, एक सैंताल से मार दिया, दस्यों बूत पर बाहर एक सैंतालीस फाया, दना दन इसके जितने गुर्गे अताउर रहमान बाबू, सहाबू, मुन्ना बजरंगी, ये सब चल रहे थे, और दीपक सर्मा एस पी थे, रोकने का प्रयास नहीं, और मुझे आईजी जोन को भेजना पड़ा, क केल मीना को, लेकिन तब तक मुक्तार अपना काम कर चुका था, और ये 2004 में, ये सांसद मनगे, मैंने रेकमंट किया था, ये गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मान कर दिया जाए, लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी, तो इस तरह से, दूसरा कहना चाओंगा, एक जनवरी, इसने लाइट मेशिन गन मंगवाई, और जिससे कि क्रशनारनंद राय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए, पाउरफुल उपन होता हमारा इंफेंटरी का, उसके बाद चो 600 गोली पर मिनेट फायर करती है, इसका गनार था मुन्नार यादो, उसके माध्यम से उसन बनवाया था, जिसको मनमोहन सिंह सरकार आते ही उसको खतम किया गया, तुस्टी करण की राजनीत में, तो पोटा का मुकदमा कायम हो गया है, और उसमें मुन्नर यादो, मुक्तार अंसारी बावुला लिया दो, उसके बाद जैसे पहाड़ तूट पड़ा हो, और मुलाहि प्रेजक्यूशन के लिए सासन में आया, माने मुलाहिम सिंह ने मुक्तार अंसारी को प्रेजक्यूट नहीं होने दिया, परमिशन नहीं दिया, मुन्नर यादो और बावुला यादो को ददद साल गिसे जा होती है, तो सारी पलिटिकल पार्टी चाहें, वो अखले कि आप चीफ रहे हैं, हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरा दिया हैं, उसे आप लिपते हैं, तो आप मुक्तार अंसारी की मौत का कारण क्या मानते हैं? मौत का कारण आलड़ी कई डाक्टरों के पैनल से, जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर, नहीं कि लोकल डाक्टर मुक्त कर लिये हूँ, और किया गया, क्या पाया गया, हार्ट अटेक, प्योर हार्ट अटेक, उसके बावजूद ही मैस्टर इंकुरी ओडर है, एस साइटी बन अंसारी को लाया जा रहा था, पंजाब से, तो अखलेश काते थे, कि रास्ते में कहीं इसको गाड़ी न पलट दी जाए, अतिका हमद के बारे में अखलेश नहीं कहा था, गाड़ी न पलट दी जाए, लेकिन अखलेश यादों कांग्रेस नहीं देखेंगे, तृष्णा कर रही है, इसको कोई CBI जाच की ज़रूत नहीं, जो किलियर कट केस है, उसमें वो आ चुका है, जाच हो रहा है, इन्वस्टिगेशन हो रहा है, इसमें कोई CBI जाच की ज़रूत नहीं है, ये किवल वही लोग हैं, जो उससे, जो ओट बैंग के सौधागर हैं, और कांग् समाजबादी पार्टी थी अरे मुलाइम सिंग जी तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े वह भी एक हैसे ताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिही कामद असरप का कोई रोल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिही के घर ज समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली जितने बड़े बदमास उत्रप्रेश के उसको समाजबादी पार्टी पाला इतने नहीं चंबल के टकायत चैव निर्भो गुजर हो ददुआ ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुआ के बाई और उसके बेटा और भाईयो समाजबादी में उस समय दिया जब ददुआ पर साथ लाग का इनाम था फरार था तो इवन एलक्षन जब आते थे तो चंबल के ढकायत फर्मान जारी करते थे समाजबादी पार्टी कोच में देते थे निर्भो गुजर इतना वह पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्डी का हीरो हूँ उसका फर्मान जारी करते थे बूत कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी ढकायतों से आज जोगी राज है चंबल समाथ हो गया जितने माफिया कुछ मारे गए एक कुछ जेल में हैं बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है अब आए संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान बन रहे हैं और हजारों करोड की संपत्यां अपराद से कमाई की अटाइच कर लिए हैं तो यह जोगी राज है मोदी राज है इसमें जीरो टालरेंस है और यह आज इस्तिती यह बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच ट्रिलियन की एकोनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेट दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक ट्रिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जो गिया दितनात का होगा दिलिबाद हमसे बात करने के लिए तो उत्तर प्रदेश पलिस के पूर सबसे बड़े श्रट कारी डीजीपी रहे यूपी एश्टीफ के चीफ रहे और पूरा उस समय मुक्तार अंसारी के शुरुआती दिन से लेकर और मौत तक की किस तरह से मुक्तार अंसारी ने पूरा अपना गैंग तयार किया, किस तरह से काम किया, किस तरह से राजनेताओं की सहप आकर राजनीत में बड़ा एक मुकाम हासिल किया, उन सब बातों के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरी दी केमरापरसन संजी बर्मा के साथ पवन गौड नपकीटीन दिल्ली